कल हम लोग ने होमवर्क दिया था और फिर दोबारा मैं नहीं जोड़ सका चूंकि मीटिंग बहुत कंटिन्यू चलते रहा, लेकिन आज हम लोग उसका पूरा कर देंगे क्योंकि कल तो मैं सेमिनार में ही रहूंगा। हो सकता है कि रात में क्लास को हम लोग डे फोर को चलाए। <clears throat> तो पहले हम लोग देखते हैं कि जो है कल जो हमने दिया था उसको हम कैसे पूरा करें, इस पर हम लोग थोड़ा सा बात करते हैं। तो आइए हम लोग देखते हैं पिछले वाले क्लास को पहले जो हमने होमवर्क को दिया था। यहां पर मैं डायलेमा में छोड़ दिया था। क्या यह चीज को आप श्रेया गुप्ता जी कर लिए हैं या कोई भी सच?
नहीं सर।
अच्छा ठीक है। यानी हम लोग को अभी देखना यह है कि आखिर इसमें हमारा क्या करना पड़ेगा ताकि हम आ जाएं। तो देखो यहां पर तुम्हारे पास tan three अल्फा, तो ये tan को हम फॉर्मूला कैसे डायरेक्ट लिखें? तो tan चूंकि ऑड फंक्शन है तो ऊपर में ऑड चलेगा, माने three combination one tan alpha और three combination three tan cube alpha by one minus three combination two tan square alpha. बस यानी यहां पर तुम देखोगे कि जब tan की हम बात करेंगे तो ऊपर में ऑड होगा, नीचे में इवन होगा। इसलिए सारे दर्शक से रिक्वेस्ट है कि tan n अल्फा यानी n combination one tan alpha, n combination three tan cube alpha, so on dot dot dot, divided n combination zero tan zero alpha, this value is one, n combination two tan square alpha plus dot dot dot. यानी अगर तुमको tan four अल्फा लिखना पड़ेगा तो क्या आप लोग लिख सकते हैं? तो four combination one tan alpha और four combination three tan cube alpha और यहां पर four combination zero tan alpha के पावर जीरो और four combination two tan square alpha और four combination four tan four alpha. बोलो, यह श्रेया बाबू समझ में आया लिखना tan की फॉर्मूला?
अब यहां पर tan थ्री अल्फा का हमें उसमें यूज था, तो यह फॉर्मूला आपकी हो गई थ्री tan अल्फा और tan cube alpha by one minus three tan square alpha. यानी tan थ्री अल्फा की फॉर्मूला हम लोग को पता हो गया कि tan three alpha is equal to three tan alpha minus tan cube alpha one minus three tan square alpha. यह बात क्लियर? यस या नो?
Yes sir.
अब गौर से देखो, जब कल तुम लोग को मैंने होमवर्क दिया था tan alpha minus tan sixty minus alpha और यहां पर tan सिक्सटी प्लस अल्फा, याद आ रहा है? और इसको तुमको हमने बताया था कि ये tan थ्री अल्फा होने वाला है। बोलो, इसी बीच में हमारा इमरजेंसी मीटिंग के चलते ये चीज को हम लोग क्लियर नहीं किए थे। क्या बात सत्य है? बोलो यस या नो?
जी सर।
अब यहां पर देखो, इस ये तो तुम्हारा स्थिर है, इसमें कोई शक नहीं है। बोलो भाई। अब थोड़ा सा हम लोग ऐसा करते हैं कि यहां पर रफ आइडिया लेते हैं और tan 60 प्लस अल्फा, तो tan चूंकि ऑड फंक्शन है तो ऊपर ऑड होगा नीचे इवन होगा, तो यहां पर हो जाएगा tan 60 प्लस tan अल्फा और 1 माइनस tan 60 और tan अल्फा।
यस।
Tan 60 की value root three plus tan alpha और 1 minus root three tan alpha. इसमें कोई शक? यानी यहां पर tan 60 माइनस अल्फा के लिए root three minus tan alpha और one plus root three tan alpha. यहां तक में किसी को अगर कोई तकलीफ है तो बताया जाए। क्लियर है बाबू?
नहीं सर।
अब देखते हैं दोनों के बीच में हम प्लस का रिश्ता देखते हैं तो क्या आता है बताओ। Tan 60 प्लस अल्फा और प्लस tan 60 माइनस अल्फा, और यहां डायलेमा के लिए रखेंगे तो यहां पर root three plus tan alpha one minus root three tan alpha plus यहां root three minus tan alpha और one plus root three tan alpha.
अब देखो एलसीएम लिया जा सकता है, बिल्कुल, तो एलसीएम इसका हो गया one minus three tan square alpha. यहां तक में कोई दिक्कत बाबू?
नहीं सर।
ठीक है। अब देखो यहां ये डायलेमा है, तेरा नीचे वाला आ गया, बोलो नीचे वाला आ गया, चलेगा, यानी यहां पर प्लस से भी आ सकता है और माइनस से भी आ सकता है, लेकिन अभी अब सस्पेंस है। अब यहां रूट थ्री से इसको मल्टीप्लाई करेंगे तो यहां रूट थ्री और रूट थ्री इससे कर दिया तो थ्री टेन अल्फा, और फिर इससे कराएंगे तो टेन अल्फा, और इससे हुआ तो रूट थ्री और टेन स्क्वायर अल्फा। यह मल्टीप्लाई में किसी को कोई दिक्कत नहीं, बोलिए।
नहीं सर, ठीक है।
अब यहां पर तुम दिमाग लगाना, वन में रूट थ्री से गुना करेंगे तो रूट थ्री हो जाएगा, और रूट थ्री रहेगा तो ये फॉर्मूला कभी आएगा नहीं। यानी यहां डायलेमा क्या होगा श्रेया गुप्ता जी, जो भी स्टूडेंट देख रहे हैं बाद में देखेंगे, यहां माइनस होगा कि नहीं होगा?
हाँ, यस सर।
या तो यहां माइनस होगा या यहां माइनस होगा, तभी संभव है, अदरवाइज संभव नहीं है। बोलो यस या नो?
Yes sir.
ठीक है, अगर मैं यहां माइनस कर देता हूं तो माइनस रूट थ्री हो जाएगा। क्या हो जाएगा जल्दी बताओ, बोलो। और ये माइनस माइनस यहां प्लस हो जाएगा, यानी टेन अल्फा हो जाएगा। बोलो भाई। अब रूट थ्री जब इससे मल्टीप्लाई करेगा तो तुम्हारे पास रूट थ्री में थ्री से हुआ तो यहां पर आपका माइनस और ये वाला भी माइनस, तो माइनस माइनस आपका हो जाएगा प्लस, यानी थ्री टेन अल्फा हो जाएगा।
जी।
बोलिए, ठीक है।
Yes sir. हम्म,
अब तुम्हारे पास ये वाला है तो माइनस माइनस प्लस तो हो ही गया, ये वाला इससे हो ही गया, अब ये वाला माइनस, अब माइनस यहां भी माइनस, तो ये माइनस में हो जाएगा आपका कितना, माइनस माइनस यहां माइनस, तो ये वाला आपका इससे मल्टीप्लाई किया तो माइनस माइनस प्लस, तो यहां पर ये माइनस में आ गया, क्या में आ गया, माइनस में, क्या में आ गया, माइनस में, तो यहां पर minus root three tan alpha.
हम्म,
अब गौर से देखो कि रूट थ्री से रूट थ्री कट गया, ये वाला आपका टेन स्क्वायर अल्फा वाला ही कट गया। अब बताओ क्या बचा, तीन एक चार और चार चार आठ, माने फाइनल जो बचा वह बचा eight tan alpha by one minus three tan square alpha.
यहां तक में कोई शक बाबू? यानी यहां पर ये माइनस का सिंबल लिया, किसका सिंबल लिया बोलो? माइनस का। किसका सिंबल लिया? माइनस का। अब गौर से देखो, लाना ये है तो यहां पर tan अल्फा कर दिए, क्या कर दिए? tan अल्फा, ठीक है, क्या कर दिए बताओ? tan अल्फा कर दिए। अब यहां पर बीच में हम प्लस डाल दिए तो ये मल्टीप्लाई होगा तो क्या हो जाएगा? वन में tan अल्फा से मल्टीप्लाई हुआ तो tan अल्फा, <coughs> बोलो बाबू।
Yes sir.
और यहां पर फिर minus three tan square alpha, बोलो यस या नो?
Yes sir.
अब उसमें से आठ एक नौ अल्फा हो गया तो उसमें से तीन कॉमन ले लिया, कितना कॉमन ले लिया बोलो?
तीन।
तो three times of tan three alpha का फॉर्मूला हो गया।
Three.
यानी फाइनल जो जाना फॉर्मूला वह क्या जाना कि यहां पर tan alpha plus tan sixty, sixty plus alpha minus tan sixty minus alpha. पीछे वाला में देखा जाए, यहां tan अल्फा लिए थे, बोलो यस या नो? बोलिए।
Yes sir.
यहां पर गौर से देखो, इस 60 प्लस अल्फा वाला तुम्हारा प्लस में था और 60 माइनस अल्फा वाला माइनस में था, तब यह संभव हुआ। यह बात क्लियर हुआ कि नहीं? इतना बराबर क्या हो गया?
Ji sir.
थ्री टेन थ्री अल्फा। क्या हुआ? Three times of tan three alpha.
Three.
अब तुम्हारे पास जब आईआईटी ने प्रश्न को पूछा था तो tan टेन डिग्री और tan seventy degree minus tan fifty degree, बोलो यस या नो? अब ये प्रश्न बना कि नहीं बना?
हाँ सर।
क्या हो जाएगा जल्दी बताओ। थ्री टेन, टेन को थ्री टाइम्स करेंगे तो थर्टी डिग्री, यानी टेन थर्टी की वैल्यू वन बाई रूट थ्री होती है, यानी आंसर हो गई रूट थ्री।
Thirty degree.
आंसर क्या हो गई? root थ्री।
Root three.
यह बात समझ में आया
Yes sir.
अच्छे ढंग से?
हाँ सर।
अब यहां पर हम लोग बात करेंगे कि जो भी सज्जन इसको बाद में भी देखेंगे उनके पास एक रियल कंसेप्ट आना चाहिए कि हमें फॉर्मूला याद रखने की जरूरत नहीं है, हमने बाबा सर से काम को कर लिया है, इसका मतलब डायरेक्ट हो जाएगा। अब बताओ कि क्या tan फाइव अल्फा का फॉर्मूला लिख सकते हो? क्या लॉजिक रहेगा? ऊपर सर ऑड है, नीचे क्या है? इवन है, यानी यहां पर five combination one tan alpha और यहां पर five combination three tan cube alpha और five combination five tan five alpha divided five combination zero tan alpha का जीरो और five combination two tan square alpha और five combination four tan four alpha.
इवन
बोलो यस या नो?
Yes sir.
एक बात बताना कि लॉजिक तुम सही से सीख रहे हो कि नहीं। अगर tan ऊपर ऑड है नीचे इवन है तो कॉट क्या है? सिंपल सा बात बोलोगे कि कॉट सर ऊपर इवन है और नीचे ऑड है, क्योंकि एक दूसरे का रेसिप्रोकल है।
ऊपर इवन नीचे और रेसिप्रोकल।
क्या है?
Reciprocal.
Very good. तो मैं आपसे एक वार्तालाप अभी हम लोग करेंगे, क्या कॉट टू अल्फा का फॉर्मूला, जैसे tan टू अल्फा का फॉर्मूला आप जानते हैं, तो tan टू अल्फा क्या हो जाएगा? यहां पर टू tan अल्फा और one minus tan square alpha. बोलो यस या नो?
Yes sir.
यानी ऊपर में ऑड है और नीचे में इवन है, ठीक है।
Yes sir.
एक बात और तुमसे हम रियल कंसेप्ट देखना चाह रहा हूं, जैसे tan A प्लस बी है तो क्या बताओगे? ऊपर सर ऑड है, ऊपर क्या है?
और
तो यहां पर tan A और यहां पर tan B और नीचे इवन है, तो वन माइनस tan A और tan B। बोलो यस या नो?
Yes sir.
तो आपसे मैं प्रश्न पूछ रहा हूं, क्या कॉट ए प्लस बी की फॉर्मूला बताइए, तो आपको क्या बोलना पड़ेगा कि सर ऊपर में इवन है, बोलो ऊपर में क्या है और नीचे में क्या है और, बोलो यस या नो?
Yes sir. Even odd. Yes sir.
तो अब ऊपर में अगर ये है, इसका मतलब ये आपका जो ये जो कन्वर्सन सिस्टम जो है वो tan के बात कर रहा है, किसकी बात कर रहा है जल्दी बताओ।
Ten.
यानी यह हो जाएगा one minus tan A into tan B और यहां पर हो जाएगा tan A plus tan B। बोलो बाबू। लेकिन तुम एक बात सोच के बताओ कि यहां ये कॉट कह रहा है और इधर tan कह रहा है, क्या अच्छा बात है?
Nine.
जैसे मैं तेरे को हिंदी में बोलूं और तुम हमको बंगाली में समझाओ, तो क्या दोनों के बीच में कम्युनिकेशन होगा?
Yes sir.
वेरी गुड। यानी इस tan को बदलना होगा कॉट में, बोलो यस या नो?
Yes sir.
अभी कॉट में बदलेंगे तो one by cot A one by cot B हो जाएगा, यानी ये फाइनल हो जाएगा cot A cot B minus one और यहां पर cot B plus cot A. बोलो यस या नो?
Yes sir.
अब फॉर्मूला लिखने आ गया। अब क्या कॉट ए माइनस बी का लिख सकते हो कि नहीं लिख सकते हो?
Yes sir.
तो यहां पर cot A cot B minus one और यहां पर cot B minus cot A. बोलो क्लियर कि नहीं?
Yes sir.
अब प्रश्न ये उठता है बाबू कि जैसे कॉट टू ए का फॉर्मूला था, किसका फॉर्मूला था जल्दी बताओ?
Two eight.
तो इस सिलेक्शन तो टेन में करता है, बोलो। और ऊपर में क्या करता है जल्दी बताओ? इवन। नीचे में क्या करता है?
Even even.
ऑड। यानी यहां पर टू कॉम्बिनेशन जीरो और टेन के पावर जीरो, बोलो यस या नो?
Yes sir.
और यहां पर टू कॉम्बिनेशन टू और टेन स्क्वायर ए और नीचे हो जाएगा two combination one tan A. बोलो क्लियर या नहीं?
Yes.
लेकिन यहां पर देखो कम्युनिकेशन गैप है या नहीं? ये बेचारा हिंदी में बोल रहा है, ये बंगाली में बोल रहा है, यानी कॉट बोल रहा है, वो टेन बोल रहा है, अच्छा लगेगा?
Yes.
यानी चेंज करना पड़ेगा,
हाँ।
तो चेंज कर, चेंज करना पड़ेगा ना,
Yes sir.
तो अब चेंज कर देते हैं।
<clears throat>
अब चेंज करेंगे तो क्या हो जाएगा, यहां टेन जो है कॉट में होगा तो कॉट स्क्वायर ए हो जाएगा, बोलो।
Yes sir.
यानी यहां पर cot square A minus one minus one, बोलो भाई। और ये टेन ए को वन बाई कॉट ए लिख सकते हैं, तो कॉट ए कॉट ए नीचे टू कॉट ए हो जाएगा, बोलो कर आया कि नहीं आया?
Yes sir. हाँ।
अब सच से देखो, क्या तुमने फॉर्मूला कोई रट रहे हो कि अपने से क्लियर हो रहा?
अपने सर।
बिल्कुल, यानी अब तुम सोच सकते हो कि टेन कॉट जान गया तो साइन कॉस भी जानने में कोई तरह का, लेकिन यहां पर कॉट थ्री ए का हम लोग को रिसर्च करना है। यहां पर कॉट थ्री ए है, इससे पहले टेन थ्री ए तुमको आता था, कैसे? Three combination one tan A और three combination three tan Q A और three combination zero tan A के पावर जीरो और three combination two tan square A. बोलो यस या नो?
यानी यहाँ पर tan थ्री ए का फॉर्मूला आपका आया थ्री टेन ए और tan cube A by one minus three tan square A. लेकिन हमको तो कॉट थ्री ए का करना है ना, तो सिलेक्शन के लिए बताया ना कॉट ऊपर में क्या होता है, जल्दी बताओ। इवन, बोलो बाबू,
इवन होता है यस सर।
यानी कॉट थ्री ऊपर इवन हुआ, यानी three combination zero tan A और इसकी power zero, three combination two tan square A और यहाँ three combination one tan A और three combination three tan cube A. यह बात क्लियर हुआ कि नहीं बाबू? लेकिन यहाँ गौर से देखो, ये कॉट है और रिजल्ट तुम टेन में बता रहे हो, अच्छा लगेगा क्या?
Yes sir. नहीं सर।
तो अच्छा करना पड़ेगा ना, बोलिए। तो यहाँ पर थ्री कॉम्बिनेशन जीरो का वैल्यू वन हुआ और यहाँ one by cot square A करेंगे तो यहाँ पर पहले कॉट स्क्वायर ए हो जाएगा, बोलो क्या हो जाएगा? कॉट स्क्वायर ए और माइनस थ्री यहाँ पर, लेकिन यहाँ टेन क्यू ए है तो ऊपर जाके एक चढ़ जाएगा, बोलो भाई चढ़ेगा कि नहीं चढ़ेगा?
Square.
इसकी टेन को कॉट में कन्वर्ट करके लिख देंगे, बोलो यस या नो?
Yes sir.
यानी तुम्हारे पास ये क्लियर हो गया, ये दो टाइप का, यानी यहाँ जो आप डायलेमा में आप देख रहे थे कि कॉट अल्फा प्लस माइनस, यहाँ पर कॉट 60 माइनस अल्फा और यहाँ पर कॉट 60 प्लस अल्फा बराबर three times of cot three alpha, cot cot three alpha. बोलो क्लियर हुआ कि नहीं? यानी यह डायलेमा यहाँ तो प्लस होगा ही कंफर्म, यहाँ पर खाली ये सस्पेंस को दूर करना है, बोलो क्लियर हो जाएगा?
हाँ सर।
आज न्यू लिखिए नेक्स्ट टाइप, दस तक कल कर लिए थे, आज ग्यारहवां टाइप। देखो ये खेला है, यह बात को समझो, यह खेला आज जो हम खेलने जा रहे हैं ये कॉस पर खेलेंगे, और कॉस अगर जीपी के फॉर्म में रहेगा, चूँकि रहता उसी पर है और आंसर देने में, हाँ हेलो हेलो, कौन बोल रहे हैं?
अब यहाँ पर हम लोग बात करेंगे टाइप 11 में, ये इस टाइप का क्वेश्चन रहेगा बाबू, cos alpha, cos 2 alpha, cos 4 alpha, cos 8 alpha dot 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 cos 2 to the power n minus 1 alpha बराबर क्या। यही प्रश्न आपके रहेंगे। समझ में आ रहा है श्रेया बाबू?
Yes sir.
अब तेरे को क्या करना होगा ना कि तेरे को दिमाग लगाना होगा। ये अभी एक चीज दिख रहा है कि इसका जो एंगल बढ़ रहा है वह जीपी में बढ़ रहा है। क्या में बढ़ रहा है? जीपी में। और आपके पास ताकत है साइन 2 अल्फा बराबर 2 sine alpha into cos alpha. बोलो यस या नो?
Yes sir.
यानी अगर इसको हम 2 साइन अल्फा से मल्टीप्लाई कर दें और इसी से हम डिवाइड कर दें तो बात बन सकती है। बोलो यस या नो? अब यहाँ पर देखो कि ये बन के साइन 2 अल्फा हो गया और ये फिर 2 से मल्टीप्लाई करेगा ऊपर से, तो नीचे 4 साइन अल्फा और ऊपर में हो जाएगा साइन 4 अल्फा। बोलो यस या नो बाबू?
Yes sir.
और यहाँ से यहाँ तक में फिर 8 अल्फा बनेगा अगला बार में, यानी यहाँ 8 साइन अल्फा। बोलो, यानी यह लॉजिक देखते देखते तुम्हें समझ में आ गया कि जहाँ तक चलना रहता है उससे 2 टाइम्स बढ़ जाता है, यानी यहाँ तक आने में उसे क्या हो जाएगा, तो साइन 2 के power n alpha by 2 के पावर एन साइन अल्फा। बोलो यस या नो?
Yes sir.
यानी ये फाइनल तुम्हारे पास आ गया। पेन थोड़ा सा चेंज कर देते हैं और अब यहाँ पर फाइनल देखो कि इस टाइप से क्वेश्चन ए आ गया।
अब देखो तुम्हारे पास दो ऑप्शन है, ये सज्जन और ये आपस में कट सकते हैं। बोलो आपस में, क्योंकि पीरियोडिक फंक्शन है। क्या है? पीरियोडिक फंक्शन आपस में क्या हो सकते हैं, जल्दी बताओ।
कर सकते हैं।
कट सकते हैं, लेकिन कटने का भी शर्त है। कटने का भी क्या है, क्योंकि आपने ये भी फॉर्मूला पढ़ा होगा कि sine pi plus theta is equal to minus sine theta और sine pi minus theta is equal to sine theta. बोलो यस या नो?
Yes sir.
यानी एक शर्त में वो माइनस आएगा और दूसरे शर्त में वो प्लस आएगा। बोलो अब क्वेश्चन कैसे करेगा, चाहे, चाहे जिस बुक की बात करें। आओ देखते हैं, पहले एक छोटा प्रश्न हम लेके देखते हैं। यहां पर कॉस अल्फा है, कॉस टू अल्फा है और कॉस फोर अल्फा है। बराबर तुमसे हम प्रश्न पूछ दें और अल्फा बराबर हम तुमको क्वेश्चन दे दें पाई बाई सेवन। क्या दे दिया जल्दी बताओ?
Five by seven.
Pi by seven. यानी एक क्वेश्चन हो जाएगा cos pi by seven, cos two pi by seven और cos four pi by seven. बोलो यस या नो?
Yes sir.
यानी फॉर्मूला के अनुसार क्या कहा है कि जो एंगल रहेगा उसका दुगना हो जाएगा। बोलो भाई,
जी सर।
यानी यहां पर sine eight pi by seven by eight और साइन पाई बाई सेवन। बोलो
Yes sir.
क्लियर है?
Yes sir.
अब यहां पर एट पाई बाई सेवन को pi plus pi by seven लिख सकते हो। बोलो एट पाई बाई सेवन को क्या लिख सकते हो जल्दी बताओ,
Yes sir. Five plus five by seven.
लिख सकते हो। और sine pi plus pi by seven को minus sine pi by seven लिखा जा सकता है। बोलो, और ये माइनस रहेगा और नीचे प्लस है तो कट के माइनस हो जाएगा, यानी आंसर क्या आ जाएगा जल्दी बताओ, माइनस वन बाई एट।
हाँ सर। एट।
यानी यहां पर तुमको लॉजिक लगाना है, जितने दर्शक देखेंगे यहां लॉजिक लगाना है। यहां पर आप देखिए कि जब भी, भी होगा तो दो के पावर से, दो के पावर से, दो के पावर से एक ज्यादा अगर है या दो के पावर से एक कम है, कम है तो माइनस होगा और ज्यादा है तो प्लस होगा। बोलो यस या नो? यानी क्वेश्चन का पहला माने जो है डेटा समझ करके आंसर अगर हमारा स्टूडेंट लिख देता है तो इतना हमारा मेहनत सफल हुआ, अदरवाइज हमारा जो ये पांच मिनट का जो क्लास चला ये आपका बेहतर नहीं हुआ।
Yes sir.
यहाँ सिंपल देखिए सात, सात क्या है, दो के पावर तीन से एक कम है, यानी दो के पावर तीन एट होता है, कम है यानी माइनस है, यानी माइनस एक बटे आठ, कहानी खत्म। अगर वहां पर पाई बाई नाइन होता क्या होता है जल्दी बताओ, पाई बाई
Nine.
नाइन होता तब क्या करते, pi minus pi by nine, बोलो यस या नो, यानी ये प्लस में दे देता, बोलो, यानी दो के पावर तीन से एक ज्यादा होता, दो के पावर तीन से एक ज्यादा होता यानी वो प्लस में हो जाता, यानी आंसर एक बटे एट आता। आइए इस पर हम लोग टाइप इलेवन पर मजा लिया जाए। यानी पहला क्वेश्चन स्क्रीन पर दिख रहा है cos pi by nine, cos two pi by nine, cos into में ही फोर पाई बाई नाइन। क्या आंसर आप दे सकते हैं? क्या आंसर हो जाएगा? नाइन है ना, तो दो के पावर तीन से एक ज्यादा है, यानी आंसर क्या हो जाएगा जल्दी बताइए, एक बटे आठ। बोलिए श्रेया बाबू आ गया?
Yes sir.
अगर बनाने के लिए कहेगा तो ऐसे कहेगा तो इसकी फॉर्मूला तो तुम्हें पता हो गया कि sine eight pi by nine, यहां eight sine pi by nine. बोलो क्लियर है कि नहीं?
Yes sir.
क्लियर है बिल्कुल। अब यहां पर तुम्हारे पास sine eight pi by nine को sine pi minus pi by nine लिख सकते हो और eight sine pi by nine. Clear? बोलिए बाबू, ऊपर वाला फॉर्मूला क्या हो जाएगा?
Yes sir. Yes.
साइन पाई बाई नाइन और eight sine pi by nine.
Five,
Sine pi by nine से नाइन कट गया, एक बटे एट आया कि नहीं? लेकिन आपको जो लॉजिक लगाना है कि इस टाइप के अगर जीपी फॉर्म में रहता है तो आपको ये बटे वाला पार्ट देखना है, उसको देखना है कि टू के पावर एन से एक ज्यादा है तो आंसर होगा वन बाई टू के पावर एन, और टू के पावर एन से एक कम है तो आंसर होगा वन बाई टू के पावर एन लेकिन माइनस में।
Yes sir.
यह बात आपको हंड्रेड परसेंट क्लियर हुआ कि नहीं हुआ?
Yes sir.
अगर इसको लेंदी प्रोसेस से कोई बनाना कहेगा तो यहां पर two sine pi by nine से मल्टीप्लाई होगा और वो प्रोसेस चलेगा, तो उसमें टाइम ज्यादा लग जाएगा। अब मैं इस पर एक दो प्रश्न आपको मैं पूछ लेता हूं। चलिए, पहला प्रश्न है sine pi by thirty one, sorry cos, cos pi by thirty one, cos two pi by thirty one, dot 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 cos, यहां पर तुम्हारे पास जो जाएगा ये सोलह पाई बाई थर्टी वन। अभी तक आपने जवाब नहीं दिया, बोलिए क्या आंसर होगा? दो के पावर पांच से यह कम है, इसलिए
One by two to the power.
one minus one by thirty two answer होगा। बोलो क्लियर हुआ कि नहीं हुआ?
Yes sir. Yes sir हुआ।
एकदम क्लियर हो गया?
हाँ सर।
चलिए ठीक है। और यही मैं क्वेश्चन जैसे ही टू नंबर देता और यहां पर थर्टी थ्री लिखता और two pi by thirty three लिखता, cos four pi by thirty three लिखता, dot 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 cos sixteen pi by thirty three लिखता, तो आंसर क्या हो जाता?
By thirty two, one by thirty two.
one by Thirty two. यह कंसेप्ट अच्छे से समझ में आ गया है
Yes sir.
कि नहीं आया है?
Yes sir.
बहुत बढ़िया से।
हाँ सर।
तो यहां तक आपको इसमें समझने में किसी भी स्टूडेंट का यहां पर कोई प्रॉब्लम नहीं हुआ और अच्छे से आप यह चीज को समझ चुके हैं। ठीक है, कि कोई दिक्कत?
नहीं सर।
ठीक है, अब हम इसको आगे कंटिन्यू करते हैं, नेक्स्ट टाइप में जाते हैं। यहां तक बिल्कुल दिमाग में सेट हो गया ग्यारह टाइप, वो लॉजिक भी सब लोग को समझ में आ गया कि वहां पर वो क्या है जाएगा।
Yes sir.
और फिर उसको हमने आपको बताया कि साइन में दो फॉर्मेट लेगा, एक साइन पाई प्लस थीटा और दूसरा साइन पाई माइनस थीटा। बोलो यस या नो?
Yes sir.
दो टाइप अभी और करेंगे बाबू। कल मैं थोड़ा ट्रेन में, आज तो ट्रेन में रहूंगा, कल वहां हम थोड़ा सेमिनार में रहेंगे, तो हो सकता है कि मैं रात में जोड़ूं टैब से, ठीक है ना। तो यही नंबर से आपका फोन जाएगा जिससे जाता है, उसमें जोड़ देंगे, तो फिर हम लोग पांच छह टाइप और कर देंगे, समझ गए। तो अभी, अभी हम लोग लेकिन दो टाइप अभी अभी करेंगे, समझ गए।
Okay.
दो का चार टाइप अभी और कर देते हैं, तो और आज का आपका क्लियर हो जाएगा। ये क्लियर हुआ कि नहीं हुआ? पहले कैसे बनाता था याद है? याद करो, आर डी शर्मा, के सी सिन्हा, जो भी बुक हम लोग बनाते थे, अगर यहाँ पर दिया हुआ है कॉस पाई बाई यहाँ 63, अब हमारा विद्यार्थी इतने लिखने के बाद बोलेगा रुकिए आंसर आपका हो गया है, आंसर क्या हो जाएगा? Minus one by sixty four.
Minus one by sixty four.
बोलो क्लियर है कि नहीं? इसी ढंग से जैसे ही कोई क्वेश्चन लिखा 65, बोले कि रुकिए आपका जवाब मिल चुका है, और आपका ये जो होगा वह क्या होगा?
Yes sir. Yes sir.
वन बाई सिक्सटी फोर।
One by sixty
यानी इस टाइप के प्रश्न सीखने में कोई तरह की कोताही नहीं बरते और आपकी डायरेक्ट आंसर है।
four.
चलिए हम लोग अब, अब देखते हैं, उसको हम लोग लिखिए स्पेशल टाइप 12। ये तुमको फिजिक्स में भी काम देगा। कहां देगा? एसएचएम में। नाम तो सुन ही लिया है, simple harmonic Motion, periodic में।
Harmonic motion.
इस पर हम लोग चारों फॉर्मूला को एक बार लिखते हैं और तुमको इसको करना सिखा देते हैं, और कुछ प्रश्न तो आप ऐसे यूं ही बना डालेंगे और वही चीज तो हम चाहते हैं और इसीलिए हम लोग तो मेहनत करा रहे हैं। आइए इसको हम लोग एसएचएम में भी यूज आएगा, अपना वो फिजिक्स वाले सर से पूछ लीजिएगा कैसे यूज आएगा। हम ऐसे बता देंगे कि देखो यहाँ पर यूज आता है, ओमेगा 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 करके करते हो गए, ये तुम्हारा यहाँ पर फॉर्मूला डायरेक्ट लिख देगा। आइए हम लोग देखते हैं कि ये जो है स्पेशल एपी इसको कहा जाता है। क्या कहा जाता है जल्दी बताओ। एपी जो हुआ ना, जो A, A plus D, A plus two D, ये एपी हुआ।
Special
स्पेशल एपी में क्या हुआ कि एंगल वाला एपी में हो और ट्रिग्नोमेट्रिकल फंक्शन हो, तो उसको हम लोग स्पेशल एपी कहते हैं। क्या कहते हैं जल्दी बताओ?
Special
स्पेशल एपी कहते हैं। तो स्पेशल एपी क्या है, यह बात को जानने की आवश्यकता है।
यहां पर sine alpha, sine alpha plus D, sine alpha plus two D plus dot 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 sine alpha plus n minus one into D. गौर से देखो, यह स्पेशल एपी दिख रहा है, सबके साथ साइन है, बोलो भाई, बोलिए,
Yes sir.
और एंगल उसका एपी में जा रहा है,
हाँ सर।
जा रहा है, ठीक है। देखिए इसका पूरा डेप्थ अगर हम बात करें तो सीडी फॉर्मूला बताना पड़ेगा, यानी साइन सी प्लस डी, लेकिन मैं उसकी चर्चा नहीं करूंगा। आप ये सोचिए एपी में है, क्या में है? याद है टेंथ क्लास में जब एपी की फॉर्मूला आपने पढ़ा था तो पढ़ा था N by two, two A plus N minus one into D, बोलो यस या नो?
AP. Yes sir.
यहां पर भी इसी ढंग से आप पढ़ेंगे। साइन बोलो एन डी बाई टू, बोलो sine N D by two बटे sine D by two. Sine है तो sine first term plus last term divided two, first term plus last term divided two. यही अगर कॉस रहेगा, यही अगर कॉस रहेगा तो वहां पर आपका यानी कॉस यहां alpha n minus one D है, ये वाला चेंजिंग नहीं होता है, यानी sine n D by two और sine D by two cos है तो cos first term plus last term, first term plus last term divided two.
Last sir.
बोलो यस या नो?
Yes sir.
अब गौर से देखो, प्रश्न ऐसे नहीं पूछता है, बीच में डिवाइड दे देता है। बीच में क्या दे देता है?
Divide.
डिवाइड दे देता है। अरे ऊपर साइन है, नीचे ये है, ये दोनों तो सेम ही है ना, बोलो यस या नो?
Yes sir.
और सेम क्वांटिटी रहेगा तो कट जाएगा, जीरो खाली छोड़ करके, बोलो यस या नो?
Yes sir.
यानी बटे में रहेगा तो ऊपर साइन है नीचे कॉस है, तो रिजल्ट क्या हो जाएगा? कॉट टेन, सॉरी साइन बटे कॉस तो हो जाएगा टेन। बोलो यस या नो?
Yes sir.
अगर ये बटे में नीचे आ गया तो कॉट में हो गया, यानी चार टाइप का यहां पर प्रश्न क्लियर हो गया। कितने टाइप का क्लियर हो गया जल्दी बता।
हम्म चार।
और इसका नाम हुआ स्पेशल सीरीज। क्या नाम हुआ?
Special series.
यानी अब हम क्वेश्चन को देखते हैं और करने का प्रयास करते हैं, और अगर डायरेक्ट नहीं किया इसका मतलब हम लोग थोड़ा कमी है, सीखने की जरूरत है। याद करो जब क्वेश्चन बनाया होता तो साइन एक्स, यहां पर साइन थ्री एक्स और साइन फाइव एक्स और डिवाइडेड में कॉस एक्स और यहां पर कॉस थ्री एक्स और यहां पर कॉस फाइव एक्स। बोलो यह क्वेश्चन को पहले तो बनाती थी ये दोनों को एक साथ, ये दोनों को एक साथ, और साइन सी प्लस डी की फॉर्मूला, फिर कॉमन लेके कट करेंगे, ये करेंगे। बोलो टाइम ज्यादा लगेगा कि नहीं लगेगा?
Yes sir.
सर का एक, मेरा एक ही स्टेटमेंट है भाई, मैथमेटिक्स को बिना पेन और पेज का पढ़ना चाहिए। बोलो कर देंगे कि नहीं कर देंगे? देखो ऊपर साइन है कि नहीं, नीचे कॉस है कि नहीं, एपी में है कि नहीं, और साइन बाई कॉस होता है तो टेन में आंसर होता है कि नहीं?
Yes sir. हाँ sir. Yes sir.
बोलो।
Yes sir. Yes sir. Tan.
और टेन में आंसर क्या होता है? First term plus last term. First term क्या है? एक्स है। लास्ट टर्म क्या है? फाइव एक्स है।
Last term five x.
दोनों को जोड़ दिया सिक्स एक्स हो गया, बटे टू कर दिया थ्री एक्स हो गया। खेला हो गया कि नहीं?
Three x. Yes हो गया।
यानी पहले तुम करती थी वो भी मैं एक बार करके दिखा देता हूं। यहां पर, यहां पर साइन एक्स और साइन फाइव एक्स को तुम एक साथ करती थी और साइन थ्री एक्स को अलग रखती थी, और यहां पर कॉस एक्स और यहां पर कॉस फाइव एक्स और यहां पर कॉस थ्री एक्स को अलग रखती थी। अब यहां पर तुम्हें फॉर्मूला करना पड़ता था sine C plus sine D का और यहां पर cos C plus cos D का। बोलो याद आ रहा है?
हाँ सर।
अब क्या, अब तुम्हें डायरेक्ट होगा कि नहीं होगा? तो हम एक ग्रीन, ग्रीन से एक क्वेश्चन देता हूं और आपको दिखाता हूं कि आपको अपने सीखा कि नहीं सीखा।
Yes sir.
यानी साइन एक्स है, यहां पर साइन थ्री एक्स है और यहां पर साइन फाइव एक्स है, यहां साइन सेवन एक्स है और यहां पर साइन नाइन एक्स है, और डिवाइडेड में अगर हम बात करें तो यहां पर कॉस एक्स है और यहां पर कॉस थ्री एक्स है और यहां पर कॉस फाइव एक्स है और यहां पर कॉस सेवन एक्स है और यहां पर कॉस नाइन एक्स है। बोलो जवाब एक, एक मिनट में पेन लगाएगा क्या?
Tan five x.
Very good. अब देखो अंदर अन, कुछ कॉन्फिडेंस आ रहा है तेरे को? क्या मैथमेटिक्स को हम लोग बना सकते हैं?
Yes yes sir.
No pen no page, clear है ना?
Yes sir.
क्योंकि अगर हमको गणित वाले बाबा लोग कहते हैं इसका मतलब यह है कि हम आपको पेन पेज यूज नहीं होने देंगे। क्या इसमें यूज होने दिए?
नहीं सर।
अगले प्रश्न को हम देखते हैं और करने का प्रयास करते हैं। आइए देखते हैं कॉट एक्स और यहाँ पर कॉट फाइव एक्स यानी चार का यहाँ पर बढ़ रहा है, यहाँ पर कॉट सॉरी कॉस, यहाँ पर नाइन एक्स और यहाँ पर कॉस थर्टीन एक्स, यहाँ पर कॉस आपका सेवेंटीन एक्स डिवाइडेड की हम बात करें तो यहाँ पर साइन एक्स और यहाँ पर साइन फाइव एक्स और यहाँ पर साइन नाइन एक्स और यहाँ पर साइन थर्टीन एक्स और यहाँ पर साइन सेवेंटीन एक्स। क्या करोगे, ऊपर कॉस है नीचे ये है, तो कॉट में होगा सत्रह एक अठारह नाइन एक्स।
Cot inverse.
बोलो यस या नो?
Nine x. Yes sir.
समझ में आ रहा है अच्छे ढंग से?
Yes sir.
अब नेक्स्ट टाइप भी हम लोग करेंगे ना, क्योंकि आज हम थोड़ा सा टाइप को थोड़ा बढ़ा देते हैं क्योंकि हमारी तीन बजे ट्रेन है, निकलना भी पड़ेगा। तो ये करने आ गया सब लोग को बढ़िया से।
Yes sir.
तो ये चीज को अच्छे से आ रहा है, इसमें कोई शक नहीं,
Sir आवाज कट रहा था, क्या बोल रहे हो?
मतलब यहां तक बिल्कुल क्लियर हो गया।
Yes sir.
अब दो टाइप अभी और हम लोग करेंगे, ये गौर से देखने की बात है। वह एंगल का डिफरेंस टू का कितने का जल्दी बताओ, टू में स्पेशल केस होता है। देखो स्पेशल केस क्या होता है, इसको गौर से देखो। यहां फॉर्मूला लिखा sine n d by two और साइन डी बाई टू, बोलो यस या नो। और यहां पर तुम्हारे पास साइन या कॉस होता था, साइन में साइन कॉस में cos, first term plus last term.
Yes sir.
अगर डी का वैल्यू दो के मल्टीपल में हो, डी का वैल्यू किसके मल्टीपल में हो जल्दी बताओ,
दो के बाद।
तो यहां पर ए टू से टू कट जाएगा कि नहीं कट जाएगा,
Yes sir.
एक नया फॉर्मूला आ सकता है। तो इस पर भी JEE वाला दिमाग लगाता है। तो आइए हम लोग देखते हैं, तो उसकी दिमाग को हम लोग रोके। यहां पर देखो ये साइन अल्फा है, साइन थ्री अल्फा है, साइन फाइव अल्फा है और साइन सेवन अल्फा है। इसका आउटपुट पूछ देगा। तो पहले तुम बनाता था सात एक आठ, अब पांच तीन आठ, ऐसे करके तुम बनाता था। बोलो यस या नो?
Yes sir.
अब गिनो एक दो तीन चार, एन का वैल्यू क्या है बताओ? फोर, यानी यहां पर साइन फोर और डी कितना है?
Two.
Two alpha by two, यहां पर भी sine two alpha by two और sine first term alpha last term seven alpha by two. यहां से टू से टू कट गया, यानी यहां पर साइन फोर अल्फा और ये भी वाला बना साइन फोर अल्फा और नीचे बना साइन अल्फा। बोलो यस या नो?
Yes sir.
ये दोनों स्क्वायर हो गया ना, यानी sine square four alpha by sine alpha. Sine का केस क्लियर हो गया, बोलो यस या नो?
Yes sir.
अगर यह एपी में स्पेशल कॉमन डिफरेंस हो और वह टू डी का हो, किसका हो? टू डी का हो। बोलो क्लियर है?
Yes sir.
यानी अब इस पर हम क्वेश्चन देंगे और आप बना देंगे तो हमें खुशी का ठिकाना नहीं रहेगा, और नहीं बनाएंगे तो फिर से हम प्रयास करवाएंगे, चूंकि मकसद ये है। अब यहां पर आंसर डायरेक्ट लिख सकता है कि नहीं लिख सकता है? बोलो। एक दो तीन चार पांच छह, क्या हो जाएगा? साइन स्क्वायर, बोलो six alpha by sine alpha.
Sine square. Six alpha by sine six alpha.
अब तुम सोचोगे कि इसी टाइप का कॉस का भी होगा, बोलो यस या नो?
Yes sir.
आइए कॉस अल्फा और cos alpha plus two D, cos alpha plus four D, cos alpha plus six D, dot dot dot.
Four square.
तो अब क्या होगा पता है ना? साइन ये एन बार चलेगा तो एन अल्फा और कॉस एन अल्फा बटे साइन अल्फा, बोलो यस या नो?
Four four sine alpha by sine alpha.
Sir.
और कहोगे कि थोड़ा सा लॉजिक लगा दीजिए सर, यानी टू से इसको मल्टीप्लाई या टू से इसको डिवाइड, तो यहां पर साइन का दुगना हो गया, यानी साइन टू एन अल्फा अब बाई टू साइन अल्फा।
Bye.
बोलो यस या नो?
Yes sir.
बोलो।
Yes sir.
यानी इस क्वेश्चन को तुम यहां पर कर सकते हो कि कॉस अल्फा और cos three alpha, cos five alpha और कॉस सेवन अल्फा और कॉस नाइन अल्फा और कॉस इलेवन अल्फा और कॉस यहां पर थर्टीन अल्फा बराबर क्या होगा? तो आपने गिन लिया एक दो तीन चार पांच छह सात, सात दूना कितना हुआ? सेवन टू जा फोर्टीन, यानी sine fourteen alpha by two sine alpha. बोलो आया कि नहीं आया?
Yes sir.
तो आज हम लोग इतने तक करेंगे, कल हम लोग देखते हैं, ठीक है? ठीक है, तो आपको हम बता दिया जाएगा, हम जुड़ेंगे, लेकिन थोड़ा सा वहां पर देखिएगा ट्रेन में कभी-कभी कम्युनिकेशन गैप होता है, तो हम लोग थोड़ा सा उसको फिर दोबारा रिपीट भी कर देंगे।
ठीक है sir. Yes sir.
तो मिलते हैं फिर अगले वीडियो में, तब तक के लिए बने रहें। लेक्चर थ्री कंप्लीट।
ओके.